ओम नमः शिवाय, जय माता दी। दोस्तों, आपके अपने चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूं कि मात्र 11 सोमवार में हम किस प्रकार से Shivling की पूजा करें, कौन सी वस्तु Shivling पर अर्पित करें और कौन सी वस्तु Shivling से शिव मंदिर से हम अपने घर लेकर आए जिससे कि घर के समस्त कष्ट दूर हो जाए। किसी भी प्रकार का कष्ट हो, आपका कोई भी परेशानी आपके जीवन में हो, धन का अभाव हो, कर्ज से परेशान हो या घर में बहुत अधिक कलह क्लेश रहता है। कई लोगों के कमेंट आते हैं कि परिवार के सदस्यों की आपस में बनती ही नहीं है। परिवार में इतना अधिक कलह क्लेश रहता है कि आपस में जो रिश्ते हैं वो बिगड़ते जा रहे हैं। तो इस अवस्था में ये उपाय आपके लिए एक चमत्कार की तरह काम करेगा। इसके अलावा अगर आप पितृ दोष से परेशान हैं, अभी कुछ समय से एक कमेंट आ रहा है कि घर में पितृदोष है, पितृ दोष की वजह से तमाम तरह की परेशानियां बनी हुई है। मैंने पहले भी वीडियो में आपको बताए हुए हैं पितृ दोष की वजह से कितनी अधिक परेशानियां रहती है। पितृदोष अगर होता है तो घर में किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य नहीं हो पाता है। बच्चे बड़े होते हैं लेकिन शादियां नहीं हो पाती है। घर में धन बहुत आता है लेकिन टिकता नहीं है। ये धन का आगमन ही नहीं होता है। आप कितना भी धन कमाते हैं, कर्ज में ही फंसे रहते हैं। बड़े से बड़ा व्यापार होता है और पितृदोष अगर आपके घर में लगा हुआ हो तो व्यापार चलता ही नहीं है। आप जहां भी पैसा लगाते हैं डूब जाता है। अगर ऐसी स्थिति है तो समझ लीजिए ये पितृदोष है। संतान नहीं होती है, वंश की वृद्धि रुक जाती है। ये भी पितृदोष के ही लक्षण होते हैं। कई प्रकार से पितृदोष के लक्षण होते हैं। कई तरह से अगर हमारे पितृ नाराज होते हैं तो वो हमें दर्शाते हैं और हमारी परेशानियां बढ़ाते हैं। तो इसके लिए भी जो आज का उपाय है वो रामबाण की तरह काम करेगा। घर में वास्तुदोष की वजह से अगर परेशानियां बनी हुई है, इस उपाय को जरूर कीजिए। नौकरी मिलने में परेशानियां हैं या व्यापार में दिक्कत आ रही है तो इस उपाय को करने से आपको लाभ अवश्य होगा। और अभी कुछ समय से ही एक सदस्य का लगातार कमेंट आ रहा है कि उनके घर में पितृदोष है और उन्होंने पूजा भी करवा ली है, सभी प्रकार के उपाय भी कर लिए हैं, पीपल की पूजा भी वो निरंतर कर रही है, लेकिन उनके जीवन में उनके घर परिवार में परेशानियां निरंतर बनी हुई है। तो मैं आपसे कहना चाहूँगी आप इस उपाय को जरूर कीजिए, पूरे विश्वास से कीजिए और मेरे विश्वास पर अगर आप विश्वास रखेंगे तो निश्चित ही मात्र 11 सोमवार में आपकी परेशानियां कम होने लगेंगी और नियमित तौर पर आप इस उपाय को करते रहेंगे तो कुछ ही समय में आपके जीवन से जो भी पितृदोष है, जो भी पितृदोष की वजह से परेशानियां बनी हुई है, वो समस्त परेशानियों से आपको मुक्ति मिल जाएगी।
तो वीडियो को पूरा जरूर देखिए और विश्वास के साथ इस उपाय को कीजिए। पूरे विश्वास के साथ इस उपाय को करेंगे तो निश्चित ही आपके जीवन में परिवर्तन होगा और जरूर होगा, क्योंकि आज हम महादेव की शरण में जा रहे हैं जो कालों के भी काल है। समस्त प्रकार के दुख का निवारण करने वाले महादेव की शरण में जब हम पूर्ण विश्वास से जाते हैं तो निश्चित ही हमारी जो समस्या है उनके लिए तिनके के समान होती है। इसलिए कह रही हूँ कि अगर आपको पूरा विश्वास हो महादेव पर तभी इस उपाय को कीजिएगा। करना क्या है, सोमवार के दिन आपको शिव मंदिर जाना है। अच्छा, पहले ही बता दूं, आपको शिव मंदिर जाकर ही ये उपाय किया जा सकता है। घर में Shivling है तो आप ये उपाय नहीं कर सकते हैं, बाहर आपको मंदिर जाना ही पड़ेगा। इस उपाय को करने के लिए कि कई लोगों के प्रश्न आते हैं कि हम घर में एक Shivling है तो वहां पर ये उपाय कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं। बिना मंदिर जाएं इस उपाय का आपको लाभ नहीं होगा। पहले ही बता देती हूँ, क्योंकि मंदिर में जो Shivling होता है उसकी एनर्जी, उसकी शक्ति कहीं अधिक होती है घर में रखे हुए Shivling से, इसलिए मंदिर जाकर की गई पूजा शीघ्र फलीभूत होती है। तो जब भी आपको कोई भी उपाय करना हो, अगर आप बहुत जल्दी लाभ लेना चाहते हो तो मंदिर जाकर ही पूजा करें। किसी भी देवी देवता के मंदिर जाकर अगर हम पूजा करते हैं और उस देवता के हम घर में पूजा करते हैं, इसमें बहुत फर्क होता है। इसलिए प्रयास करें कि अगर आपको बहुत अधिक परेशानियां हैं तो मंदिर में दर्शन के लिए जाए। आधे से अधिक परेशानियां तो दर्शन करने मात्र से ही दूर हो जाती है। मंदिर में पैर रखने मात्र से ही नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है शरीर से। तो प्रयास करें मंदिर जाकर ये उपाय करें। तो शिव मंदिर जाना है तो भगवान भोलेनाथ की पूजन की सामग्री आपके पास होनी चाहिए। पूजन की सामग्री में सर्वप्रथम अभिषेक की सामग्री होती है। जलाभिषेक कर सकते हैं आप। अगर आपके पास कच्चा दूध हो तो कच्चा दूध लेकर जा सकते हैं। पंचामृत की व्यवस्था हो तो दूध, दही, घी, शहद, शक्कर, ये पांचों चीजें मिलाकर पंचामृत बनाकर भी आप अभिषेक कर सकते हैं, या इन सामग्रियों से आप अलग अलग भी अभिषेक कर सकते हैं। जैसे कि पहले दूध से, फिर दही से, घी, शहद, शक्कर, बारी बारी से इन सभी वस्तुओं का प्रयोग अभिषेक में कर सकते हैं। अच्छा, बहुत से भक्तों का प्रश्न होगा कि अगर हमारे पास पंचामृत नहीं है तो हम क्या करें। जरूरी नहीं है कि आप पंचामृत लेकर जाएं, आप सिर्फ जल भी लेकर जाएं तो उससे आप अभिषेक कर सकते हैं। लेकिन संभव हो और उपलब्ध हो आपके पास सामग्री तो पंचामृत से अभिषेक करें, क्योंकि पंचामृत से अभिषेक करने से मन की समस्त प्रकार की कामनाएं पूर्ण हो जाती है।
चाहे आपकी सुख समृद्धि की कामना हो, संतान की कामना हो, विवाह की कामना हो, रोगों से मुक्ति चाहते हैं, घर में बहुत अधिक धन वैभव चाहते हैं या कोई भी और विशेष मनोकामना हो, समस्त प्रकार की मनोकामना पंचामृत से अभिषेक करने से पूर्ण हो जाती है। तो अगर संभव हो तो आप पंचामृत की व्यवस्था जरूर कर लीजिए, लेकिन अगर पंचामृत नहीं है तो परेशान होने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। आपके पास जो भी सामग्री है भगवान भोलेनाथ को अभिषेक के लिए लेकर जाइए। जल जरूर होना चाहिए, थोड़ा सा गंगा जल मिश्रित जल घर से लेकर जाए। देखिए, गर्ग संहिता में कहा गया है कि जो भी वस्तु हम अपने घर से लेकर जाते हैं, अगर हम घर से भरकर जल लेकर जाते हैं तो उस जल में समस्त पवित्र नदियों का जल समाहित हो जाता है, स्वतः ही समाहित हो जाता है। बिना गंगाजल मिलाए भी जो जल हम अपने घर से लेकर जाते हैं Shivling पर अभिषेक करने के लिए, तो इसमें समस्त प्रकार की पवित्र नदियों का जल समाहित होता है। इसके अलावा भगवान भोलेनाथ के अभिषेक के लिए जब हम घर से जल भरकर ले जाते हैं और अभिषेक करते हैं तो हमारे घर के समस्त प्रकार के दोष समाप्त हो जाते हैं। चाहे पितृ दोष हो, वास्तु दोष हो, किसी भी प्रकार का ग्रह दोष हो, परिवार के किसी भी सदस्य के ऊपर किसी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा हो, किए कराए का असर हो या रोग व्याधि, कलह, क्लेश, किसी भी प्रकार की जो समस्याएं होती हैं, जो नेगेटिव एनर्जी होती है, ये समाप्त हो जाती है। इस जल से जब हम भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करते हैं, इसलिए जब हम मंदिर जाते हैं, जल हमें घर से लेकर ही जाना चाहिए। बहुत से लोगों का कहना होता है कि मंदिर में ही जल की व्यवस्था है तो हम वहीं से जल भरकर वहीं Shivling पर अर्पित कर देते हैं। इससे आपको वो फायदा ही नहीं हुआ जिसके लिए आप मंदिर जाते हैं। मंदिर हम जाते हैं ताकि हमारे घर की जो भी परेशानियां हो वो दूर हो। वो तब दूर होंगी जब अपने घर से जल लेकर जाएंगे। भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करने के लिए तो जब भी आप मंदिर जाते हैं, घर से पात्र में जल भरकर ही लेकर जाएं, चाहे उसमें अगर गंगा जल हो तो मिला सकते हैं या ना हो तो सिर्फ शुद्ध जल भरकर आप भगवान भोलेनाथ का अभिषेक करने के लिए जल घर से लेकर जाए। और पूजा की सामग्री में आपको अगर बिल्वपत्र मिल जाता है तो बिल्वपत्र ले सकते हैं। सफ़ेद चंदन ले लीजिए भोलेनाथ को अर्पित करने के लिए। इसके साथ ही आपको दीपक अवश्य लेकर जाना है, चाहे तिल तेल का प्रज्वलित करें या शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करें, पर दीपक अवश्य आपको मंदिर में जलाना है। पुष्प कोई सा भी मिल जाए, सफ़ेद पुष्प मिल जाए तो अवश्य ही आप उसे लेकर जाएं। आंकड़े का मिल जाए, मंदार का मिल जाए या कोई भी सफ़ेद पुष्प मिल जाए तो जरूर लेकर जाएं। उपलब्ध हो तो जरूर लेकर जाएं, ना उपलब्ध हो तो बहुत अधिक परेशान होने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन आसानी से अगर मिल जाता है तो जरूर लेकर जाए। तो सुबह आपको शिव पूजन की ये सभी सामग्री लेकर शिवालय जाना है।
शिव मंदिर जाना है जहां पर भगवान भोलेनाथ की आपको पूजा करनी है। अच्छा, यहाँ एक और चीज़ आपको बता दूं मैं, अगर आपके घर के आसपास कोई ऐसा मंदिर हो यानी कि कोई ऐसा Shivling हो जो पीपल के वृक्ष के नीचे हो, तो ऐसे Shivling का पूजन करने से आपको शीघ्र ही लाभ होगा। तो अगर ऐसा Shivling है तो आप जरूर जाएं, नहीं तो जो भी कोई मंदिर हो आपके घर के आसपास शिव जी का, वहां जाकर आप पूजन कीजिए। तो सर्वप्रथम भगवान भोलेनाथ पर थोड़ा सा जल अर्पित कीजिए, उसके बाद पंचामृत अर्पित करेंगे या जो भी द्रव्य आप भगवान भोलेनाथ को अभिषेक के लिए लेकर गए हैं उस द्रव्य से अभिषेक करें। उसके बाद फिर से आपको भगवान भोलेनाथ पर जल अर्पित करना है। पतली धार बनाकर ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जप करते हुए आप जल अर्पित करें और इसके बाद आप सफ़ेद चंदन लगाएं, बिल्व पत्र अर्पित करें, पुष्प अर्पित करें और भगवान भोलेनाथ का मंत्र जपते हुए दीपक प्रज्वलित कीजिए। आज एक विशेष चीज़ भगवान भोलेनाथ को आपको अर्पित भी करनी है। भगवान भोलेनाथ की पूजा में 108 की संख्या का विशेष महत्व होता है। 108 की संख्या में जब हम भगवान भोलेनाथ को कोई वस्तु अर्पित करते हैं तो भगवान भोलेनाथ उस कामना को अवश्य पूर्ण करते हैं जिस कामना के लिए हम उनकी पूजा कर रहे हैं। हमारे जीवन की जो भी समस्या हो, आप अगर भगवान भोलेनाथ पर 108 आंकड़े के पुष्प, 108 बिल्व पत्र या 108 धतूरे के पुष्प या कोई भी उनके प्रिय वस्तु अर्पित करते हैं तो इसका बहुत शीघ्र आपको लाभ होता है। तो आपके पास कोई भी सामग्री अगर 108 की संख्या में हो तो अवश्य अर्पित करनी चाहिए। अब बहुत आसानी से जो मिल जाने वाली चीज़ें हम उस पर बात करेंगे। सबके घर में चावल होता है। अपने घर से अखंडित चावल जो कि बिल्कुल भी टूटे हुए चावल ना हो, ऐसे चावल आप 108 की संख्या में गिनकर लेकर जाइए। एक एक चावल का दाना अपने दाहिने हाथ से उठाकर भगवान भोलेनाथ पर अर्पित करें। ओम नमः शिवाय जप करते रहें। कोई भी मंत्र आप जप कर सकते हैं। मैं ये साधारण सा मंत्र इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये सबको आसानी से आ जाता है, लेकिन अगर आप किसी और मंत्री का भी जाप करना चाहते हैं तो उस मंत्र के द्वारा भी भगवान भोलेनाथ का अभिषेक कर सकते हैं, पूजन कर सकते हैं। जैसे कि महामृत्युंजय मंत्र का अगर आप जाप कर पाए या शिव तांडव स्तोत्र का आप पाठ कर पाते हैं, श्री रुद्राष्टकम का पाठ कर पाए, जिस भी स्तोत्र या पाठ के द्वारा आप भगवान भोलेनाथ की पूजा करने में आप सहज महसूस करते हैं, उस मंत्र के द्वारा आप भगवान भोलेनाथ की पूजा कर सकते हैं। और 108 दाने चावल अर्पित करने के बाद भगवान भोलेनाथ की आरती कपूर से कीजिए। आपके मन की जो भी कामना है भगवान भोलेनाथ से उसे पूर्ण करने के लिए प्रार्थना कीजिए और थोड़े समय मंदिर में बैठकर भगवान भोलेनाथ के नाम का मंत्र का स्मरण कीजिए। अपनी जो भी परेशानी है, जो भी समस्या है, चाहे जिस भी प्रकार के संकट से आप घिरे हुए हों, समस्त प्रकार के संकट भगवान भोलेनाथ से मंदिर में बैठकर कहिए कि आप इस परेशानी में हैं।
इस समस्या से जूझ रहे हैं, भगवान भोलेनाथ आपकी मदद करे। इस समस्या से बाहर निकलने के लिए मन की कोई कामना है तो भगवान भोलेनाथ से उसे पूर्ण करने के लिए प्रार्थना कीजिए। जब भी हम भगवान भोलेनाथ के मंदिर जाते हैं, थोड़े समय मंदिर में अवश्य बैठना चाहिए। शांत मन से बैठकर अपने मन की प्रार्थना कर सकते हैं। कोई समस्या नहीं है तो भी थोड़ी देर तक बैठना चाहिए और मन से भगवान भोलेनाथ को धन्यवाद करना चाहिए। हर उस चीज़ के लिए जो भी भगवान ने हमें प्रदान की है वो आप कहेंगे कि इस पूजा में विशेष क्या है, हम तो हर बार ऐसे ही पूजा करते हैं। देखिए, इस पूजा में विशेष ये है कि आपको एक ही समय पर मंदिर जाना है। मतलब सुबह अगर आप सात बजे बजे मंदिर जाते हैं तो हर सोमवार को आपको सात बजे बजे मंदिर जाना ही होगा। पाँच या दस मिनट का अंतर हो तो चल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि आज आप सात बजे बजे जा रहे हैं, कल आप नौ बजे बजे जाएंगे। एकदम एक ही समय पर आपको हर सोमवार को मंदिर जाना है। दूसरा, जो भी सामग्री आप भगवान भोलेनाथ की पूजा के लिए लेकर जा रहे हैं, एक सौ आठ की संख्या में अगर आप चावल के दाने लेकर जा रहे हैं या फिर आप आंकड़े के पुष्प लेकर जा रहे हैं, बेलपत्र लेकर जा रहे हैं, कोई भी सामग्री जो आप एक सौ आठ लेकर जा रहे हैं, हर सोमवार को वही सामग्री एक सौ आठ की संख्या में आपको लेकर जानी है और काले या नीले रंग के वस्त्र धारण करके आपको मंदिर नहीं जाना है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है और हर सोमवार को आपको मंदिर जाना ही होगा। जब तक आपकी कामना पूर्ण नहीं हो जाती है, लगातार आप पूरे धैर्य के साथ, पूरे विश्वास के साथ शिव मंदिर जाएंगे। हर सोमवार के दिन वैसे मुझे पूरा विश्वास है कि ग्यारह सोमवार में आपकी कोई भी कामना हो पूर्ण हो जाएगी। और अगर पूर्ण नहीं होती है, थोड़ा समय लगता है क्योंकि कई बार हमारी प्रारब्ध ऐसे होते हैं कि पूजा पाठ करने के बावजूद भी बहुत समय लग जाता है। उन प्रारब्ध को काटने में तो आप धैर्य बनाए रखिए, लगातार शरण में रहिए, आपकी कामना अवश्य पूर्ण होगी। समस्या चाहे कोई भी हो, भोलेनाथ की शरण में गए हैं तो मन में विश्वास रखें कि हर समस्या दूर होगी। ना उनका प्रश्न होगा कि हम ग्यारह सोमवार लगातार कैसे जाए, पीरियड्स में कैसे पूजा करें। देखिए, पीरियड्स की अवस्था में हम पूजा नहीं करेंगे, लेकिन जब पीरियड समाप्त हो जाता है, शुद्ध दिनों में आप पूजा कर सकते हैं। शास्त्रों में महिलाओं के लिए एक ये विशेष छूट है कि जब भी हम इस अवस्था में होते हैं और तब हम पूजा पाठ छोड़ते हैं तो इसे दोष नहीं माना जाता है। सामान्य अवस्था में अगर आप शुद्ध है तो आपको मंदिर जरूर जाना है और आप जानते हैं कि आपको मंदिर से क्या लेकर आना है।
जो जल हम भगवान भोलेनाथ को अर्पित कर रहे हैं, आप ऐसा कीजिए कि एक पात्र आप जल पूरा अर्पित कर दीजिए। उसके बाद से थोड़ा सा अपने पात्र में Shivling की जलधारी से गिरता हुआ जल लेकर आपको घर आना है। थोड़ा सा जल चाहिए, आप दो चम्मच, तीन चम्मच ले आए, लेकिन ध्यान रखना है कि आपको अपने पत्र में जो आप जल लेकर गए हैं उसे पूरा अर्पित कर देना है, उसमें से नहीं बचाना है। जलधारी में से गिरता हुआ जल आपको अपने पात्र में लेना है और उस जल को आप अपने घर में लेकर आएंगे। पूरे घर में उस जल से छिड़काव कीजिए। घर के कोने कोने में उस जल का छिड़काव होना चाहिए। घर के सदस्यों के ऊपर भी उस जल से छिड़काव कीजिए। सबके ऊपर से नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाएगी। घर से नकारात्मक ऊर्जा दूर होगी। घर के मुख्य द्वार पर, मुख्य द्वार का जो गेट होता है उस गेट पर भी आप जल का छिड़काव कीजिए, जिससे कि किसी के भी किए कराए का असर आगे अगर आपके घर के ऊपर हो या फिर किसी भी प्रकार की नकारात्मक शक्ति अगर आपके घर के आसपास हो तो वह दूर हो जाएगी। घर में जल का छिड़काव करने से आपके घर से समस्त प्रकार के दुख का नाश होगा, दरिद्रता का नाश होगा, घर से कलह क्लेश भी दूर होगा, परिवार के सभी सदस्यों में प्रेम की भावना भी बढ़ेगी। मतलब अगर रिश्ते बहुत अधिक परिवार के लोगों में खराब हो गए हैं, इस उपाय को कीजिए। शीघ्र ही परिवार के सभी सदस्य एक दूसरे की बात से सहमति भी रखेंगे। जितना भी बड़ा पितृदोष हो, कोई भी ग्रह दोष हो, कोई भी वास्तु दोष हो, इससे दूर होगा। जब आप में से कई लोगों का प्रश्न होगा कि जब हम जल चढ़ाते हैं उसी समय पर दूसरे लोग भी जल चढ़ा रहे होते हैं, तो ऐसे में जो हम पात्र में जल लेकर आएंगे तो क्या सबके जल नहीं होंगे उसमें मिक्स? देखिए, इससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। जलधारी से गिरा हुआ जल जो होता है वो अमृत के समान होता है। ऐसा कहा जाता है शास्त्रों में कि उस जल का पान करने के लिए सभी देवी देवता वहां खड़े रहते हैं। तो आप अगर उस जल को लेकर आते हैं अपने घर में, चाहे किसी ने भी वो जल चढ़ाया हो, हमें थोड़ा सा जल चाहिए। जो जलधारी से स्पर्श होकर हमें प्राप्त होता है उसी जल से आपको अपने घर में छिड़काव करना है और करके देखिए ये उपाय। आपको लाभ इतना अच्छा दिखेगा कि आप लगातार निरंतर अपने जीवन में इस कार्य को करेंगे। और इस उपाय को करने के लिए बस एक ही शर्त है, भोलेनाथ पर पूर्ण रूप से विश्वास और श्रद्धा। मैं जानती हूँ कि मेरे परिवार के सभी सदस्यों में धर्म के प्रति आस्था बहुत है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो हर हर महादेव का जयकारा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लगाएं। वीडियो को लाइक करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि दूसरे लोगों को भी इस वीडियो से लाभ हो। बहुत से लोगों के जीवन में परेशानियां हैं, उन्हें दूर करने के लिए अगर आप एक माध्यम बन पाते हैं तो ये भी आपके लिए एक बहुत बड़े पुण्य का ही काम होगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, अच्छी लगी हो आज की वीडियो तो चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।